यहां में गेट से इंट्री होकर यह चर्च है होस्पितल का में सेंटर में चर्च है और यह है सिल्वर गेट बिल्दिंग जहां पर तदकाल के लिए एप्लाई किया जाता है यह अपिदी ब्लग बिल्दिंग है यहां से और एक्टिव गेट है यह सी एमसी का दॉक्टर नर्स लुका बास है यह अपिजी ब्लॉक्ट यह है सी एमसी का इमर्जनसी वोर्ट जहां पर सीरिस ममाबला को यह लेके आता है यह है सी एमसी का आई सी सी ब्लॉक्ट जहां पर बच्चा और महिला के लिए स्पेशल ट्रेक्मेंट चल किया जाता है इदा इस्पुदर सेंटेनरी सेंटर को विमिन एंचा चिल्डरेंड वोई दिपार्टमेंट का बिल्डिंग है यह एवर्ड बिल्डिंग है जहां पर एगनीटर पेशन लुक यहां में रखता है इन पेशन लुक पर रखता है यह है आसा बिल्डिंग जहां पर रेडियोलोजी, इतिलोजी, सीटी, इसके नजरा को प्रोफेस किया जाता है अभी आपको एक नजरा दिखाएंगे, यह CMC का आसा बिल्डिंग का टॉप प्लोड से मैं यहां से वीडियो बना रहा हूँ, जहां से सेनरी आप जो देख रहा है उस तरफ यह वो जो ब्रीज को देख रहा है ब्रीज पार करके रेल्वे स्टेशन है जहां से भी इंडिया भारत के कोने कोने से अब CMC के लिए आ सकता है रेल्वे स्टेशन का नाम है कटपटी अब चेनाई से भी आ सकते हो, बैंगरोर से भी आ सकते हो गौहाटी से भी आ सकते हो, देली से भी, कलकटा से भी आ सकते हो कटपटी में रुखना है, कटपटी से या CMC तक कोटो जो है 20 रुपिस लेके पहुंचा देता है यह जो देख रहा है, CMC का, दोक्टर और नार्स का, क्वार्टर और नार्सिंग कोलेज, उसी में है यहाँ इस तरफ देखने से पहार ही पहार है, जो पूट सल्तन के समय में वो पहार का उपर में गर बनाया था, वाल भी बनाया, और रानी के लिए यह जो यह जो गर बना के रख दिया तो उसमें यह पानी का तेंकी भी बना के रखा है, बहुत बढ़ आसर, वहाँ पे गारी से नहीं पहुंचता है, बाइदल चरने के लिए यह नीचे से वहाँ कोटी 5 मिनिट लगता है, यह सिम्सी बेलोह का बिल्दिन नजारा देकरा हो का, पॉप सिम्सी में आने के लिए, आप बाइए आने से, आपको चनाई नी तो, बेंगलोर में लेंडिंग करना परेगा, और बाइबास, बाइब कार, जो भी बेहिकल से आप यहाँ पून सकता है, सब ट्रांस्पोर्टेशन टेसलिटिस एबेलेवल हैं, ओ जो गारी जाते हुए आप सब देख रहा है, यह चनाई तो, बेंगलोर का हाईवे हैं, सबसे बीजेस्ट हाईवे, यहाँ में 24 आवर्स बराबर ही गारी चलते रहता है, चनाई से, यहाँ बेंगलोर होके, डेली, मुंबई, गुआ, कस्मीर, पुरा यहाँ से जाता है, क्रिस्टन मेडिकल कोलेज एन हॉस्पिटल, यह जो है, जगा बेलोर में है, और तमिल नादू के अंदर में आता है, और इसमें बहुत अच्छा ट्रीटमेंट होता है, यहाँ में नेपाल से, बुटान से, भंगडेश से, और दूसरा दूसरा डेश से भी बहुत लोग आता है, और बारत का सभी इस देज से, यहाँ पे ट्रीटमेंट लेने के लिए लोग आता है, और आप सब जो ये मेरा वीडियो को देख रहा है आप सब भी अच्छा से अच्छा अगर त्रीटमेंट लेना चाता है तो इसी में आ सकते है तैंक यू